स्वागत आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। काव्य दोष में आगे बढ़ते हैं। दो प्रकार के काव्य दोष अब तक आपको मैं बता चुका हूं, ग्राम्यत्व और श्रुति कटुत्व। आज मैंने तीसरा काव्य दोष लिया है और तीसरा काव्य दोष है क्लिष्टत्व दोष। मैंने कहा था उस दिन आपसे, इसकी पहली वाली क्लास में, केवल दोष का नाम देखिए और जरा सा ध्यान दीजिए, परिभाषा सामने। आज मैंने परिभाषा पहले से नहीं लिखी। हमारे कई विद्यार्थी ऐसे हैं जो उसमें लिखी हुई परिभाषा नोट कर लेते हैं, आवाज साउंड कम कर देते हैं। मुझे कई ने बताया, सर उस बोर्ड पे लिखी रहती, मैं उसको उतार लेता हूँ सब दोनों काम, लेकिन मैंने आज लिखा ही नहीं। क्लिष्टत्व दोष साथियों, क्लिष्ट, क्लिष्ट शब्द हिंदी में कठिन को कहते हैं। क्लिष्ट है, कठिन है, जटिल है। अब परिभाषा कुछ है ही नहीं। ऐसा दोष जो कविता में क्लिष्ट शब्दों को जन्म दे दे, या जिस कविता में लिख लेते काव्य में जहां, काव्य में जहां क्लिष्ट या दुसह, जो, जो आसानी समझना है, क्लिष्ट अथवा दुसह शब्दों का प्रयोग हो, शब्दों का प्रयोग हुआ हो, वहां क्लिष्टत्व दोष होता है। कविता में जहां क्लिष्ट शब्द आ जाए, क्लिष्ट का मतलब ये, आजकल तो बच्चे बोलते हैं ना परीक्षा में, सर पेपर बड़ा हार्ड है, कठिन है, क्लिष्ट है, वही क्लिष्ट है। कविता पढ़ रहे हो लेकिन उसका अर्थ समझ में ही नहीं आ रहा, क्या अर्थ है, कहीं प्रत्यांतर से ढूंढना पड़ता है अर्थ कई बार। अरे कबीर को पढ़ा है ना, कबीरदास की उल्टी बानी, बरसे कंबल और भीगे बानी पानी। ये कबीर की जितनी उलटबासियां हैं सबकी सब, ये मान के चलो आपको कबीर की उलटबानी बासी जो है सबकी सब आपको क्लिष्टत्व दोष के अंतर्गत रखी गई, तमाम संत महात्माओं ने रख दिए। एक अचंभा देखा रे भाई, ठाढ़ा सिंह चरावे गाई, कबीर कहते हैं। अब अब कहेंगे बहुत अजीब बात है, एक अचंभा देखा ठाढ़ा सिंह चरावे गाई, कैसे संभव है? अरे भाई सीधा अर्थ नहीं निकल रहा है, कभी शेर जो है गाय को चरा नहीं सकता। वो कहते हैं एक अचंभा देखा भाई, एक अचंभा देखा भाई, मैं एक लाइन ले लेता लिख देता हूं। एक अचंभा देखा भाई ठाड़ा सिंह, ठाड़ा सिंह चरावे गाई। अब सीधा अर्थ अगर देखें तो सिंह खड़ा होकर के गाय चरा रहा है। अरे भैया वो हिंसक पशु है। कहना क्या चाहते हैं कबीर? यही क्लिष्टत्व दोष है। एक अचंभा आश्चर्य देखा कि खड़ा होकर के शेर गाय को चरा रहा है। यही नहीं, आगे वो कहते हैं गुरु जो है पैर छू रहा है चेले के, माँ का जन्म पहले हो गया है, बेटे का जन्म बाद में हुआ है। कबीर की उलटबासियां हैं। इसी का अर्थ को ले लेते हैं, एक मिनट में आप समझा देते हैं छोटा सा लेकर के, फिर बढ़िया वाले अर्थ लेते हैं जो आपको भी सुनने में आनंद आएगा। मित्रों, कबीर कहते हैं एक अचंभा देखा, एक आश्चर्य देखा, क्या ठाड़ा सिंह चरावे गाई। कहना क्या चाहते हैं? स्वभाव की बात कर रहे हैं, संस्कारों की बात कर रहे हैं। दुनिया में एक संभव है, संस्कार और स्वभाव मनुष्य का कैसा हो कोई नहीं कह सकता। वही स्वभाव जब हमारा सिंहवादी बन जाता है, कठोर बन जाता है, क्रूर हो जाता है, तो हम किसी की हत्या करने से भी भयभीत नहीं होते, डरते नहीं, किसी को अश्लील शब्द कहने में डरते नहीं, कटु बोलने में डरते नहीं। लेकिन एक कटु व्यक्ति का स्वभाव भी जब बदल जाता है तो फिर आप सोच लीजिए, ठाड़ा सिंह चरावे गाई, फिर उसे कुछ भी करा लीजिए। अंगुलीमाल की कहानी सुनी होगी ना, सबको मार डालता था। गौतम बुद्ध ने उससे कहा ठहर जा, उसने गौतम बुद्ध से भी कह दिया ठहर जा। तो गौतम बुद्ध ने कहा लो मैं तो ठहर गया, तू कब ठहरेगा। फिर क्या था, इसी के साथ उसका हृदय परिवर्तन हो जाता। तो स्वभाव हृदय एक ऐसी चीज है, अगर परिवर्तन कर लो तो कठिन से कठिन कार्य भी सरल हो जाते हैं। मित्रों, जितने कोट पद हैं सूरदास जी के, वो सबके सब इसमें ये दोष मिलता है। दोष हम नहीं कहेंगे, वो तो उनकी विद्वता थी, कबीर की ज्ञान गरिमा थी। कबीर का सूर का एक पद लेते हैं और उस पद में देखें आप, आ, वेद नखत ग्रह जोरी अर्ध करी सोई बनत अब खात, सोई बनत अब खात। ध्यान देंगे, पद है, कहा लोग कहिए हरि की बात, गोपिकाएं कह रही हैं उद्धव से। उन्होंने कहा मंदिर अर्ध अवधि बधि हमसो हरि आहार चली जात। अब अब देखिए, मैं इसको बताता हूं बाद में। मंदिर अर्घ, वो कहती है मंदिर का अर्ध माने आधा, मंदिर अर्ध, मंदिर महीने को कहते हैं, यहां अर्थ निकालेंगे जब हम, क्लिष्ट दोष है। मंदिर अर्ध, मंदिर का आधा, महीने का आधा कितना हुआ, पंद्रह दिन। मंदिर अरधि अवधि बदि हमसो, अवधि बदि हमसो, हमसे अवध, अवध माने समय, हमसे कितना समय बच के गए थे, कितने का वादा किया था, कितना प्रॉमिस किया था। मंदिर अर्ध, मंदिर माने महीना और महीने का आधा, एक पक्ष अर्थात पंद्रह दिन। हे उद्धव, कृष्ण हमसे पंद्रह दिन का वादा करके गए थे, हुआ क्या? हरि आहार चली जात, हरि आहार चली जात। अब ध्यान दीजिएगा, हरि आहार चली जात, हरि कहते हैं शेर को, क्लिष्टत्व दोष। हरि, शेर का आहार क्या है? शेर क्या खाता है? मांस खाता है, और मांस का अर्थ होता है महीना। कहती हैं हरि आहार चली जात, अरे महीनों बीतते चले जा रहे हैं और पंद्रह दिन का वादा करके गए थे, कृष्ण वापस नहीं आए। जहां कविता में इस तरह के शब्द आ जाए, ये कूटपद कहलाता है। एक बहुत बढ़िया उदाहरण है, मैंने अलंकार पढ़ाते समय भी आपको दिया था, आज मैं उसको फिर लेता हूं। वेद गोपिकाओं कृष्ण के वियोग में तड़फ रही हैं, उद्धव आए हैं, उद्धव देखते हैं सवेरा हो गया, दोपहर हो गई, शाम हो गई। उद्धव ने कहा अरे भाई क्या हुआ, दस बारह घंटे से मेरे साथ हो, तुमने अब तक कुछ खाया पिया नहीं। बोली हे उद्धव हम कुछ नहीं खाना चाहते। अरे ऐसा कैसे जीवन चलेगा, अन्नम जगता प्राणा। उन्होंने कहा खिलाओगे, खिला सकते हो, लाकर दे सकते हो, उनका कहो तो। बोली क्या खाना चाहती है? गोपिकाओं ने अपने खाने की इच्छा व्यक्त की। बोली वेद नखत ग्रह जोर अर्ध करी सोई बनत अब खात। वो खाने का मन है। अजीब बात है, वेद नखत ग्रह कैसे खाएंगे? क्लिष्ट दोष कैसे ढूंढ रहे? वेद नखत ग्रह जोरी, जोरी का मतलब होता है जोड़ दो। किसको किसको जोड़ना है? वेद, कहीं चार वेद हैं। और उन्होंने कहा नक्षत्र, नक्षत्र सत्ताईस है, ये लीजिए वेद नक्षत्र और ग्रह, ग्रह कितने होते हैं? नौ। साथियों कहते वेद नक्षत्र ग्रह जोरी, वेद को, नक्षत्रों को और ग्रहों को जोड़ दो। वेद चार आपको पता है, अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद। सत्ताईस नक्षत्र होते हैं। अश्वनी से शुरू होता, अश्वनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, पुनर्वसु, आद्रा आदि सब होते हैं। नौ ग्रह होते हैं, सात दिन को मान लो, रवि, सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु, केतु, ये गे, गे होते हैं। सत्ताईस नौ, सत्ताईस चार इकतीस और नौ चालीस। गोपिका कहती है वेद नखत ग्रह जोरी अर्ध करी, चालीस का आधा कर दो। लीजिए चालीस का आधा कर दिया, क्या हुआ? अर्ध करी, आधा आधा क्या हुआ? बीस हुआ। गोपिकाओं ने इसे बीस को पता है क्या मान लिया? बीस को उन्होंने विष मान लिया।
विष माने जहर, बोली मैं कृष्ण के वियोग में जिंदा नहीं रहना चाहती हूं। तो वेद नखत ग्रह जोरी, अगर ये करके जोड़ के मुझे विष लाकर दे दो, जहर लाकर दे दो, मैं मर जाना उचित समझती हूँ, कृष्ण की याद में तड़फ रही हूँ। तो इस प्रकार जब पदों में, किसी भी पद में, किसी भी छंद में, किसी भी दोहे में कोई क्लिष्टत्व दोष पैदा हो जाए, जहां सीधे से अर्थ न निकले, वहां पर होता है क्लिष्टत्व दोष। बढ़िया आनंददायक सूर के जितने कूट पद हैं, है ना, मघ पंचक ले गयो सांवरो, कहती ताते अति अकुलात, मघ पंचक ले गयो सांवरो। अब मघा नक्षत्र से पांचवा नक्षत्र कौन सा है? मघा नक्षत्र से पांचवा आता है चित्रा। गोपिकाएं कहती हैं चित्रा का मतलब चित्र और चित्र का मतलब चित्त, चित्त माने हृदय। वो सीधा कहती है हमारा मन कृष्ण के साथ चला गया है। तो कहने का आशय ये, जितने कूट पद हैं उनमें यदा कदा कबीर की उल्टी बाणी, कबीरदास की उल्टी बानी मैंने बता दिया, इन सब में ये दोष मिलता है, क्लिष्टत्व दोष। और आप तैयारी करते रहें, शेयर करते रहें, लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें। और अब प्ले लिस्ट पड़ी हुई है हर चीज़ की। लोग मुझसे, कल मुझसे कोई कह रहा था सर समास पढ़ा दीजिए, तब मैंने बताया प्ले लिस्ट तो है समास की, देखो, और देखने के बाद उसे धन्यवाद दिया। आज की क्लास का यहीं पर हम समापन करते हुए आपको एक बार फिर धन्यवाद देते हैं।